Hello Guys, आपको tata JET का जो सिलेबस है उसके रिगार्ड में आपको बहुत सारा समस्या आ रहा होगा कि आखिर इसका ऑफिशियल सिलेबस क्या होगा। कहीं पर कुछ बताया जा रहा है, कहीं पर कुछ बताया जा रहा है। तो आज हम इसका ऑफिशियल सिलेबस बताने वाले हैं। तो देखिए, इसमें आपको tata JET के जो वैकेंसी है उसके वेबसाइट पर जो मेंशन किया हो सिलेबस, उसमें आपको इस तरह से मिलेगा। डोमेन से फिफ्टी क्वेश्चन मिलेगा, एप्टीट्यूड से पंद्रह क्वेश्चन मिलेगा, इंग्लिश से पाँच मिलेगा, करेंट इंडस्ट्री ट्रेंड से दस क्वेश्चन मिलेगा और इंडस्ट्री ओरिएंटेड लर्निंग से आपको बीस मिलेगा। टोटल सौ क्वेश्चन है। तो देखिए, लेकिन आपका ये सिलेबस बिल्कुल ही नहीं है। इसका जो देख सकते हैं tata JET के लिए जो पोस्ट है उसमें एट्टी रहेगा आपके डोमेन से और ट्वेंटी रहेगा आपका आईओटी से, इंडस्ट्रियल ओरिएंटेड लर्निंग से। ये जो सिलेबस है ये अप्रेंटिस वालों के लिए, जो अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करते हैं उनके लिए ये सिलेबस है। जेईटी के लिए आपको 80 प्लस ट्वेंटी का सिलेबस मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आपका डाउट क्लियर हो गया है कि यानी आपका जो जेईटी के लिए सिलेबस रहने वाला एट्टी प्लस ट्वेंटी रहने वाला है। और इस ट्वेंटी में क्या-क्या पूछा जाएगा, तो इसमें देखिए आपने सिक्स सेम में पढ़ा होगा प्रोडक्शन या इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग में, उसमें आपको पढ़ाया गया होगा, कुछ क्वालिटी कंट्रोल पढ़ाए होंगे या कुछ नॉर्म्स पढ़ाए गए होंगे और इन्वायरमेंट का पोल्यूशन पढ़ाया गया होगा, सेफ्टी एंड प्रिकॉशन पढ़े होंगे, सिक्स सिग्मा पढ़े होंगे और कई तरह का क्योटो प्रोटोकॉल पढ़े होंगे। तो इसी टाइप का पूछा जाता है, टीपीएम पूछा जाता है, टीक्यूएम इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, पर्ट पूछा जाता है। तो इसी प्रकार जो आपने सिक्स सेम में पढ़ा था यही सब आपको पूछा जाएगा और डोमेन से तो आपके ब्रांच वाइज पूछा जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आपको सही जानकारी मिली होगी। यदि आप इसी तरह का अपडेट पाना चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाएं।